पच्चिमी राजस्थान को मरुष्थलिय प्रदेश से जाना जाता था लेकिन अब तस्वीर बदलती नजर आ रहे हैं ख्षेतर में प्रगर्ती सिल किसान अनार, खजूर, बेर, अंजीर वर नीमू की खेती को तो अपना रहे हैं प्रगर्ती सिल किसान सिंध्री पूरु प्रधान सोलाल भाबू ने आरेल इस्तिल भाबू का बेरा फार्म हाउस पर खेती में नवाचार करते हुए आयूर्वेदिक ओसेदी सहजन के पोदे की खेती की हैं क्रिसी विग्यान के अंद्र गुडा मलानी के डॉक्टर रावताराम भाकर ने बताया कि सहजन की फली या फूलों का सेवन आपकी आँखों के लिए काफी अच्छा साबित हो सकता है सहजन की खेती के लिए आप बलूई दौमट मिट्टी का उपयोग कर सकते हैं इसके अलावा आप बंजर जमीन का भी इस्तमाल इसकी खेती के लिए कर सकते हैं सहरजन एक ऐसा पोदा है जो सभी तरह की जमीन में आसानी से लग जाता है आप जिस भी जमीन में सहरजन की खेती करें तो उसका पीएच लेवल 6 से 7 तक होना चाहिए इसके अलावा सहरजन की खेती आप ज्यादा से ज्यादा 35 डिगरी तापमान वाली जगह पर आराम से कर सक जिसको मोरिंगा या सहरजन की खेती के नाम से जानते हैं इसकी तरब भी किसानों का रुजान बड़ा है सहरजन एक प्रकार का उसी दिये पोदा है जो की बाड मेर और जेसल मेर जैसी विशम प्रस्तितियों वाले और कम पानी वाले छेतर के अंदर आराम से उग जाता है और यह जो पोदा है यह उसे दिये गुणकारी होने के साथ साथ और यह जो पोदा है बहु उपयोगी पोदा है इसकी जो पतियां है वह बकरियां भेड बकरियां है जो बड़े चाव के साथ खाती है और इसमें प्रोटीन की मातरा भरपूर होने के कारण के मातरा भरपू सब्सक्राइब करने के पत्तों का उपयोग जूस बनाने में होता है इसके अलावा यह पोदा औसे दिये रूप से भी काफी जादा उपयोगत होता है सहाजन की फली आपकी इम्म्यूनिटी को बढ़ाने में भी मदद करती हैं इसके अलावा सहाजन की वज़त से आपकी रोगप्रती रोगव्यक्षमता भी बढ़ती हैं सोलाल भाबु ने बताया कि सहाजन एक तरह का पौदा हैं जिसमें आपको सहाजन की फली देखने को मिलती हैं जो आप बाजार में कच्ची या हरी बेच सकते हैं इसके अलावा आप इसकी पकी हुई फली भी किसानों को बेच सकते हैं कहें बाई-बाई महंगे और बाहरी प्रोडक्ट्स को और आज ही लाएं बार्मेर में निर्मे धीरज गोल्ड डिटर्चन पाउडर और साबुन दोरों में भी आयूरती खेती देखने को मिल रही है हमारे साथ पुरू शुनितरी परदान और परगरतिशील किशान ने उनसे बात करेंगे यह क्या खेती है और किस परकार आपने खेती की नमस्कार यह शैजन की खेती है शैजन खाओ निरोग रहो बहुत अच्छी किसान को पैदावर देने वाली खेती है मैंने पांस एक्टर में यह खेती पर्थमवर्स लगाई है इसमें शितर पतिसत ड्रीप के लिए सबसीटी भी मिलती है में खजूर लगने का मन में था खजूर के लिए मैं सौर्टन साइड में गया गुमते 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 में रबासर गया रबासर में एहसान मुम्मद अईयन साहब के वहां बेरे पे गया तब पतासला की सहजन की खेती बहुत असी है और उनके वहां ये फड़ीयां तोड़ी जा रही थी फड़ीयां तोड़ीयां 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 तोड़ीया के द्वारा यह मैंने पांस एक्टर में या मेरे खेत में यह सहजन बोया है सहजन एकदम निरोग है इसे बहुत फाइदा है बहुत फाइदा जिता आप काम मिलो उता फाइदा यह थे प्रगतिशिल किसान इन्होंने बताया कि अब धोरों में भी आयुदीक खेती की जारी है केमरामेन मुलाराम ढाका के साथ अरजुन दर्जी गुडा मलानी अडिल